तो आज swati maliwal से जुड़ी एक बड़ी खबर है कि swati maliwal की मेडिकल रिपोर्ट आ गई है। मारपीट हुई थी या नहीं हुई थी, उन्हें कहाँ कहाँ चोटें लगी थी, ये तमाम सवालों के जो जवाब हैं वो मिल गए हैं। एम्स के डॉक्टरों ने swati maliwal को उनकी मेडिकल रिपोर्ट सौंप दी है। उनका मेडिकल कराया गया था क्योंकि उनका बड़ा आरोप है दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal के PA पर कि उन्होंने उनके साथ मारपीट की है। तो इसके बाद उनका मेडिकल कराया गया था और मेडिकल कराने के बाद आज रिपोर्ट आ गई है और रिपोर्ट में क्या आया है ये मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो एम्स के डॉक्टरों ने swati maliwal को अपनी रिपोर्ट जब सौंपी तो उसमें जो रिपोर्ट में बताया गया है कि swati maliwal की जो रिपोर्ट है उसमें साफ-साफ लिखा गया है कि उसमें उनके जो दाहिने गाल और आंख के नीचे और बाएं पैर पर चोट के निशान पाए गए हैं swati माल-, maliwal के। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि कहां-कहां और चोटें हैं जो रिपोर्ट में आया है, मैं बता, बता रहा हूँ। चार जगहों पर, करीब करीब चार जगहों पर चोट के निशान हैं। और ये कहाँ पर चोट है? बाएं पैर पर चोट है। आपने देखा होगा वो कई बार लड़खड़ाते हुए नज़र आ रही थी वीडियोस में, जो लगातार वीडियो सामने आ रहे हैं उसमें। तो बाएं पैर में उनकी चोट है। इसके अलावा दाहिने गाल पर और आंख के नीचे चोट के निशान हैं। जैसे उन्होंने आरोप लगाया है कि vibhav kumar ने उन पर, उन पर थप्पड़ मारे थे, उन्हें गालियां दी थी, जिससे आरोप लगाया। तो थप्पड़ मारने वाला जो आरोप था, तो अगर मेडिकल जांच से उसको मिलाया जाए तो मेडिकल जांच में ये पता चला है कि दाहिने गाल और आंख के नीचे चोट के निशान हैं। ये एम्स की रिपोर्ट है। इसके बाद जो चौथी जहाँ पर चोट के निशान हैं वो हैं दाईं आंख के नीचे भी और उनके पैर पर, और दाईं आंख में और पैर पर भी उनके चोट के निशान हैं और आंख के नीचे भी उनको चोट लगी है। और आपने देखा होगा कि वो लड़खड़ाते हुए नज़र आ रही थी, तो ये जो पाँव पर चोट है ये उसी की वजह से हो सकता है। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा है कि जैसे swati maliwal कह रही थी कि उन्हें सिर पर भी उनके मारा गया था, तो फ़िलहाल इस रिपोर्ट में ये तो नज़र नहीं आ रहा है। चार जगहों पर चोट के निशान नज़र आ रहे हैं लगातार। एम्स के डॉक्टरों ने ये रिपोर्ट सौंपी है swati maliwal को, तो चार जगहों पर ये चोट के निशान हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि जो चार जगह कहाँ कहाँ पर हैं, दाहिने गाल पर हैं, आंख के नीचे चोट के निशान हैं, पैर पर चोट के निशान हैं। तो इस प्रकार से swati maliwal की रिपोर्ट आई है और कहाँ कहाँ उन्हें चोटें लगी ये उस रिपोर्ट में बताया गया है। अब ये देखना होगा कि जो आरोप swati maliwal ने Arvind Kejriwal के PA पर लगाए हैं, क्या वो उनका मिलान इससे होता है, या जिस तरीके उन्होंने बोला कि सिर पर भी उनको चोट मारी गई थी, वो काफ़ी चिल्लाई थी, चीखी थी, तमाम प्रकार के आरोप हैं, वो आरोप क्या इन मेडिकल जांच के बाद उस पर कुछ एक्शन लिया जाएगा, ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल इस पर यही है। इसके अलावा एक वीडियो आज आ, सोशल मीडिया पर तेज़ी से वायरल हो रहा है swati maliwal से जुड़ा हुआ, क्योंकि swati maliwal से जुड़ा जो वीडियो है उसमें वो Arvind Kejriwal यानी सीएम हाउस से बाहर आती हुई नज़र आ रही हैं, एक सुरक्षाकर्मी उन्हें बाहर ला रही है। ये वीडियो कथित तौर पर वायरल हो रहा है। हालांकि वीडियो की पुष्टि अभी नहीं हुई है कि वो swati maliwal का ही है या नहीं, बट ये वीडियो जो है वो काफ़ी देर से लगातार पब्लिश हो रहा है। तो तमाम इस मामले पर जो भी खबर आएगी हम आपको बताएंगे। लगातार देखते रहिए India.com.